हाय दोस्त, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज एक कंपनी के बारे में लेकर आए हैं, Rane Madras लिमिटेड पंतनगर, जो कि Rudrapur में पड़ता है। Rane Madras, उसके बारे में जानकारियाँ लेकर आए हैं। अगर आप राने कंपनी Rane Madras me job करना चाहते हैं या Rudrapur industrial area में जॉब करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्प करेगा। हम बात करते हैं Rane Madras, जो कि Rane Madras Madras के नाम से जाना जाता है। Rane Madras लिमिटेड पंतनगर में जो उसके लोकेशन के बारे में बात करते हैं तो देखिए उसका लोकेशन है Rane Madras प्राइवेट लिमिटेड जो है, Rane Madras limited, plot number सत्ताईस, सेक्टर ग्यारह, पंतनगर, उधम सिंह नगर जिला पड़ता है, उसी में Rudrapur industrial area में है। फिर से लोकेशन के आप सुन लें, सेक्टर प्लाट नंबर सत्ताईस, सेक्टर ग्यारह, पंतनगर, उधम सिंह नगर, उधम सिंह नगर जो डिस्ट्रिक्ट का नाम है, Rudrapur industrial area में पड़ता है। अब इसमें बात करते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग क्या होती है। Rane Madras एक ऑटोमोटिव कंपनी है जिसकी हेडक्वार्टर चेन्नई में, उसकी ब्रांच कई जगह फैली, जैसे Rudrapur में हुआ, आपका इंदौर पीथमपुर में है, गुजरात में है, बंग, बंगाल में है, चेन्नई में है। जितने कंपनियां इंडस्ट्री एरिया वहाँ पर इसकी अधिकतर ब्रांचें हैं Rane Madras के। देखिए Rane Madras Rane group company का एक पार्ट है, जो रा, एक Rane ग्रुप कंपनी है उसकी पार्ट है Rane Madras, सब ब्रांच है इसका, जिसके मैन्युफैक्चरिंग और डिस्ट्रीब्यूशन है। मैन्युफैक्चरिंग करती है, इसका मेन मैन्युफैक्चरिंग का होता है स्टीयरिंग, स्पेयर पार्ट्स, स्पेयरिंग और सस्पेंशन सिस्टम जो मैन्युफैक्चरिंग करती है। स्टीयरिंग जो गाड़ी की स्टीयरिंग होती है वो, उसके suspension system, manual steering, gear product, gear जो गियर के प्रोडक्ट्स होते हैं, गियर जो गाड़ी की गियर होती है उनकी जो प्रोडक्ट्स होते हैं, प्रोडक्ट होते हैं वो करते हैं। इंक्लूडिंग स्टीयरिंग लिंकेज जो होता है, लिंकेज स्टीयरिंग लिंकेज प्रोडक्ट जो होते हैं वो करते हैं। देखिए ये हम बता दें किन का कंपनियों के लिए, तो ये जो कंपनियाँ आपका जो Rane Madras, Ashoka Leyland, Ashoka Leyland, Volvo, M and M, Tata and Tata Motors के लिए काम करता है। जैसे टाटा मोटर्स के जो गियर, टाटा मोटर्स हुए, अशोका लेलैंड की जो बसें आती है, ट्रकें आती है, जो बड़ी बड़ी गाड़ियाँ आती हैं, या वोल्वो की जो गाड़ियाँ आती हैं उनके गियर बॉक्स, गियर के गियर के प्रोडक्ट, स्टीयरिंग के प्रोडक्ट, स्टीयरिंग लिंकेज के प्रोडक्ट, यही सब बनाती है राणा Madras. तो आपने समझ लिया कि राणा Madras क्या काम करती है। राणा Madras स्टीयरिंग बनाती है, मैनुअल स्टीयरिंग बनाती है, स्टीयरिंग पार्ट्स बनाती है, सस्पेंशन सिस्टम बनाती है, उनके गियर प्रोडक्ट्स बनाती हैं और मैनुअल स्टीयरिंग बनाती है, स्टीयरिंग लिंकेज बनाती है टाटा मोटर्स, अशोका लेलैंड, वोल्वो और एम एंड एम के करके जो कंपनियां इनकी बनाती हैं सब। अब बात करते हैं कि इसमें आप जाते हैं तो आपकी क्वालिफ़िकेशन कितनी होती होती है। देखिए बात करें, हम ये कंपनी बेस जॉब के बारे में नहीं बात करें, हम करें टाटा कॉन्ट्रैक्टर बेस जॉब लगती है। अगर आपको कंपनी ले रही है तो आपको प्लेसमेंट के थ्रू लेगी। प्लेस जो आप अगर बड़े डिग्री पर जैसे आपने बीटेक डिप्लोमा किए हैं तो आपको प्लेसमेंट के थ्रू एक तो आप आएंगे तो आपको कंपनी लगी तो उसका आपको प्लेसमेंट कॉलेज या जैसे भी हो उसका अलग प्लेसमेंट होता है। अब आप दसवीं बारहवीं आईटीआई और डिप्लोमा करके अगर जा रहे हैं तो उनके लिए बता रहे हैं कि अगर दसवीं आप बारहवीं आपने किया है तो आपकी जो सैलरी हो दसवीं बारहवीं आईटीआई और डिप्लोमा, ये आईटीआई के लिए, डिप्लोमा के लिए और दसवीं बारहवीं के लिए। तो बात करते हैं इसमें सैलरी क्या होगी। अगर दसवीं बारहवीं में है तो आपकी सैलरी क्या होगी और आप आईटीआई डिप्लोमा किए हैं तो इसकी सैलरी क्या होगी। देखिए जो सैलरी दसवीं बारहवीं करके आप जा रहे हैं तो दोनों लोगों की सैलरी सेम होती है। तो दसवीं करके आप बारहवीं करके आप जा रहे हैं तो आपकी जो सैलरी होगी दस हज़ार चार सौ बत्तीस रुपये होगी। जो कंपनी आपको सैलरी देगी दस हज़ार चार सौ बत्तीस रुपये, उसमें से आपका पी एफ एस आई काट कर इन हैंड आपको नौ सौ नौ हज़ार चार सौ रुपये मिलेगा। यानी दस हज़ार चार सौ बत्तीस रुपये आपका सैलरी रहेगी, उसमें से पी एफ एस आई काटने के बाद आपको नौ हज़ार चार सौ इन हैंड मिलेगा। अगर आईटीआई और डिप्लोमा किए हैं तो दोनों की सैलरी सेम होती है, आईटीआई वाले की और डिप्लोमा वाले की सैलरी सेम होती है। तो आपको ग्यारह हज़ार चार सौ साठ रुपये सैलरी लगेगी, जो कि सब कट छट कर आपको मिलेगा दस हज़ार रुपये। बात करते हो ओवर टाइम की, ये कंपनी ओवर टाइम देती है, दो घंटे चार घंटे के ये कंपनी आपको ओवर टाइम दे देती है। तो अगर आप ओवर ओवर टाइम कर रहे हैं, दसवीं और बारहवीं कर पर आप ओवर टाइम कर रहे हैं तो आपकी जो ओवर टाइम का होगा एक सौ चार रुपये घंटे का। अगर आईटीआई और डिप्लोमा वाला ओवर टाइम कर रहे हैं तो एक सौ आठ रुपये होगा। पर ये करती है कि आपको ड्यूटी ओवर टाइम देगी तो ड्यूटी डबल कर देगी, एक घंटे दो घंटे की नहीं करती है, ड्यूटी डबल करती है, यानी आठ घंटे की आपकी ड्यूटी है तो आपको आठ घंटे की और ड्यूटी करना पड़ेगा, सोलह घंटे की ड्यूटी करने की आपको सैलरी जो मिलेगी डबल मिलेगी। जो ओवर टाइम कर रहे हैं उसकी सैलरी डबल मिलेगी आपको, आपको एक सौ आठ रुपये के घंटे के हिसाब से मिलेगी, यानी आपका आठ घंटे की सैलरी चार सौ रुपये बन रही है, तो आपने आठ घंटे के ओवर टाइम किया है तो उसका सैलरी आपको मिलेगा आठ सौ रुपये, यानी चार सौ का डबल मिलेगा। ये बहुत कम बढ़िया कंपनी, अगर इसमें आप जॉब कर रहे हैं तो आराम से पंद्रह से सोलह हज़ार तो महीने के उठा लेंगे इन हैंड आपके। और सैलरी डेट बता दें कि इनमें सैलरी कब आती है, तो महीने।
अगर इस वीडियो में कुछ अच्छा लगे या कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं। ऐसे हम आप लोग के वीडियो लाते रहें, आप लोग को इन्फॉर्मेशन देते रहें कंपनियों के बारे में। एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए और लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप भी जानना चाहते हैं किसी कंपनी के बारे में या रूम के रिलेटेड के रूम कहाँ पर ले, तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं, हम उसके बारे में वीडियो बनाएंगे, आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ।